बोले हम तो तेरे प्यार में जाने तुझे को जबर कब होगी बोले हम तो लिख गए तेरे प्यार में बाबा तेरे प्यार में जाने तुझ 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 प्यार, इशक और मुहबबत तिनों का मतलब एक जैसा ही है लेकिन होता अलग लग सक्ष है लेकिन क्या हो अगर आपका प्यार, इशक और मुहबबत सिर्फ एक हो महादेव अपने इसी महबबत से मिलने, यूकेपीडिया भी निकल पड़ा जीवन के उस सफर पर, जिसका सपना तो होस समालते ही देख लिया था लेकिन क्या पता था कि वो सपना अब हकीकत बनने वाला है वक्त लगा, लेकिन कहते हैं न, महादेव अपने भक्तों से कभी नाराज नहीं होते, तो भारी बारिश और उत्राखन में हुए बीते दिनों, भारी तबाई के बाद भी निकल पड़े चुनोतियों का सामना करने और अपने महादेव से मिलने इस दोरान सफर में हम मुसाफिरों के साथ क्या कुछ हुआ, माइनश डिगरी से सफर कैसे गुजरा और जीवन की की सच्चाई का सामना करना पड़ा, दिखाएंगे आपको आज की इस वीडियो में, तो भूले बाबा का नाम लेकर करते हैं अपनी जलनी को शुरू दोस्तों अगर मैं आपसे पूछ हूँ कि सफर कैसा होना चाहिए, तो जाहिर सी बात है, आप कहोगे कि वैसा होना चाहिए जिसमें रोमांच हो, एडवेंचर हो, थ्रिल हो लेकिन अगर रोमांच के साथ साथ आपको एक खूबसूरत से पहाड कलकल करती मंदाकनी और छोटे छोटे चोटे गाउं और पहाड का जीवन देखने को मिली तो एक अलगी फीलिंग आती है ना तो यही सब है जो एक सफर को यादगार बनाता है, कभी न भूलने वाली इस मिलतिया जहन में गड़ जाता है केदालनात नाम सुनते ही एक अलगशी उर्जा पूरे जहन में दोड़ने लगती है उस उर्जा की जितनी तीज तो नहीं लेकिन भूले बाबा से मिलने की उत्सुकता इतनी थी कि पहाड की इन सड़कों पर पचास से साथ किलो मीटर पलती घंटा की रबतार से दोड़ रही गाड़ी भी मानो कच्छुए की चाल सी पलतीत हो रही थी लेकिन जैसे ही नजरे गाड़ियों से हटा कर परकिर्टी की इस खूबसूरत तोफ़े के और जाती तो मानो दिमाग एक अलग ही दुनिया में चला गया हो खूबसूरत से छोटे बड़े हरे बड़े पहाड चहरे को सहलाती ठंडी हवा और मंदाकनी के परवा की मद्यम आवाज दिल तो यही कर रहा है कि बस यहीं बस जाओ इन गाटियों में ही लेकिन कहते हैं ना कि भगवान से मिलने जाओ तो रास्ते कि मुह माया आपको सफ़ग तैन करने नहीं देता लेकिन हम तो भोले के भगते हैं ना मुह माया से काफी दूर इसलिए फूकस सिर्फ एक, मंजिल सिर्फ एक, बाबा के दार बात कलते कलते पता नहीं चला कि कब हम गुप्तकाशी पहुंच गए यह जो बाजार आप देख रहे हैं न यह गुप्तकाशी का मुख्य बाजार है इससे आगे बढ़ते हुए हम निकलते हैं सुनप्रिया की और क्योंकि जितनी जल्दी हो सके हमें गौरी कुंड पहुंचना है और फिर आज ही गौरी कुंड से किदाना धाम के लिए पैदल यात्रा इसलिए एक-एक सेकेंड हमारे लिए कीमती है वक्त को हम इसलिए भी नहीं गवाना चाहते हैं कि आजकल रात बहुत जल्दी हो रही है और पहाडों में तो शाम 6 बजे ही रात हो जाती है उपर से नवंबर का महीना हांड कपाने वाली ठंड वैसे ठंड से तो कोई दिक्कत नहीं जहल लेंगे लेकिन रात को सफर करना थोड़ा मुस्किल हो जाता है ऐसे में वक्त बहुत कीमती है वैसे वक्त तो हमेशा सही प्राइसलेस रहा है लेकिन समझ में आज आया है वैसे आप हेलिकॉप्टर के माद्यम से भी केदानाद पहुंच सकते हैं केवल 6 मिनट में इसके लिए आपको फाटा सोन प्रयाक से हैली सेवाई उपलब्द हो जाएंगी तो चलिए पहले हैली के माद्यम से आपको केदानाद घाटी का भीहंगम दिरिश्य दिखाते हैं उसके बाद केदानाद धाम पहुंचने वाला पैदल मार्ग भी दिखाएंगे और सफर तई करेंगे यह पूरा दिरिश्य जो आप देख रहे हैं वो केदार घाटी के है जिन पहाड़ों पर आपकी नजरे दोड़ रही है यह पहाड़ दोजार तेरा के आपदा के गवा है इनी पहाड़ों की ओर भाग कर कई यात्रियों ने अपनी जान बचाई थी कई इन पहाड़ों में जिन्दा दफन भी हुए लेकिन कहते हैं न जिस मातरा में आप दोगे उसी मातरा में आपको मिलेगा भी तो प्रेकलती के साथ जिस तरों का भेवार हम लोगों ने किया उसी का प्रिणाम दोजार तेरा के आपदा रही परसनली मेरा मानना है कि केदानाथ के लिए इस तरों की हेली सेवाई या फिर केदानाथ तक जो रोड बनाने की बात हमारे मानने पलदानमंतरी जीने कही वो बिलकुल सही नहीं है व्यक्दिगत तोर पर मैं इसका विरोध करता हूँ क्योंकि यह हमारा तीर्फे स्थल है परियटक स्थल नहीं जहां आप हेलिकॉप्टर या गाड़ियों के माध्यम से परियटकों को पहुचाए या उतारे इसके लिए और भी जगवा है उत्राखड में कई परियटक स्थल है उन्हें विक्सित किया जाना चाहिए लेकिन बाबा केदार के धाम की यात्रा उसी तरह होनी चाहिए जैसे आज से 40-50 साल पहले होती थी ताकि केवल वे लोग ही यहां पहुंच सके जो वाकई बाबा केदार में आस्ता रखते हो ना कि पिकनिक और बर्फवारी देखने के लिए यहां आना चाहते हो वैसे यह मेरे ब्यक्तिगत बिचार है कोई दिल से मत ले लीजेगा तो चलिए हैली से तो आपने पूरे केदार घाटी का नजारा देख लिया अब भक्तों की नजर से भी बाबा केदार के दर को देख लेते हैं और आस्वान से जमीन पर उतर लेते हैं और गौरी कुंड से अपने सफर की कलते हैं सुरुवात गौरी कुंड से हमारा केदार ना तक करेबन 16 किलोमेटर का पैदल ट्रेक शुरू होता है वैसे रास्ता कठिन नहीं है पूरे रास्ते को अच्छे से बनाये गया है हाँ लेकिन चड़ाई जरूर है लेकिन नॉर्मल वाली अगर आप पैदल चलने का और घुमने फिरने का सौक रखते हो तो आप आसानी से तीन घंटे में केदार ना तक का सफर ताई कर सकते हो लेकिन अगर चलना कम होता है तो आपको इसमें चार से पांच घंटे भी लग सकते है गोरी कुंड से केदानात की ओर बढ़ते होए पहला पढ़ाओ भीमबली हमने पार कर लिया अब इस जगों को भीमबली क्यों कहा जाता है ये भी बताऊंगा लेकिन बहुत बड़ी कहानी है तो इस पर सेपरेट एक वीडियो में बनाऊंगा जिसमें केदानात और गोरी कुंड के बीच पढ़ने वाले बिविन पढ़ाओं की क्या मानिता है क्यों इनका नाम रखा गया है और केदानात यात्रा में इन पढ़ाओं का क्या महत्व है सब कुछ बताऊंगा आपको लेकिन एक अलग सी वीडियो सेपरेट वीडियो इन पर बनेगी तब तक यार प्लीज अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर गिरपरवेश कर लें और देखो ना बातू-बातू में रास्ता कैसे कट जाता है हम भी अपने मंजिल के और पहुँचने वाले हैं ये जो आप देख रहे हैं ये छोटी लिंचोली है आसपास के पहाड बर्फ से लगदक हो रखे हैं ऐसा लग रहा मानो परकिटी ने भस्म से भगवान सिव का श्रिंगार किया हो चलिए अपनी मंजिल तक पहुंचते पहुंचते रात भी होई गई रात को बाबा केदार कैसे दिखते हैं जरा इन सौट से आप देखिए बाकी बाबा केदार के दर्शन तो सुबह ही होंगे और अभी तुम्हारा भाई भी बहुत ठक गया है तो चलिए आराम करते हैं जय जय बाबा केदार नगी जय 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 बाबा केदार एक नई सुबह बाबा केदार के दर्शन पर यहां पहुचकर जो सब्द मन से निकल रहे हैं वो है सिर्फ और सिर्फ जन्नत स्वर्ग अगर मैं इस जगो को कुछ सब्दों में डिस्क्राइब करने की कोशिस करूँ तो यही कहूँगा अदभुत अकल्पनिया आलोकिक अदुतिया वैसे हिंदी के इन भारी भरकम सब्दों का परियोग कम ही होता है लेकिन अगर आप केदार नात धाम पहुंसते हो और यह नजारे देखते हो तो लगता है कि इन सब्दों के साथ न्याई हुआ है वाकिए अगर कहीं इन सब्दों का परियोग किया जाना चाहिए तो वो जगो है यह बाबा केदार की नगरी मातना आप गारे नाप गार केदार केदार कीए जब खागा आखशना सब्सक्राइब। यात्री यात्रा बहुत शुन्दर चली है कोविड के टाइम को देखते हुए हमें ये सारी पता ये बिस्वाज नेता कि इतनी यात्रा चलेगी लेकिन भगवान की भक्ती में कहीं कोई कमी नहीं है और भक्तों में भी कोई कमी नहीं है याता ऐसी चली कि बहुत याता चली और बहुत सांदी प्रोटन से याता चल रही है यात्री आ रहे हैं भगवान के दर्शन कर रहे हैं सबी लोग आ रहे हैं सब भगवान के दर्शन कर रहे हैं यहां पर किसी प्रकार की कोई दिकत नहीं है और भगवान साक्षातरू में बिनास के साथ विकास भी जरूरी है जरूर होता है लेकि आसा नहीं कि सरकार उनको तोड़कर के और अपनी व्यास्ता को उस पर तुपए इस यह पूंद करेंगे हम जाते हैं विकास हो शुन्दर हो झाल झाल